खबर बहराइच से है, जहां पूर्वी उत्तर प्रदेश के जंगलों में सबसे विशेष स्थान रखने वाला टाइगर की हर हरकत पर जंगल विभाग की नजर होती है। किसी कारण अगर टाइगर की मौत हो जाए तो पूरा महकमा खड़बड़ा जाता है। 2 दिन पूर्व कतरनिया घाट रेंज कार्यालय से 300 मीटर की दूरी पर बाघों का संघर्ष होता रहा, लेकिन वन विभाग को नर बाघ की मौत के बाद जानकारी हुई। वहीं बाघ की मौत पर अलग अलग बयान भी लोगों में कौतूहल का विषय बना रहा। 8 माह में 2 बाघ और 2 तेंदुओं की मौत से वन्य जीव की सुरक्षा पर सवाल खड़े हो रहे हैं। कतरनिया घाट वन्य जीव प्रभाग 551 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। जंगल में वन्य जीवों और पेड़ों के सुरक्षा के लिए 7 रेंज कार्यालय स्थापित हैं। इन वन कर्मियों की मॉनिटरिंग प्रभागीय वनाधिकारी आकाशदीप वन वधावन द्वारा स्वयं की जाती है। 2 दिन पूर्व 2 बाघों के बीच संघर्ष हो गया। लगभग 10 मिनट तक संघर्ष जरूर चला होगा, लेकिन रेंज कार्यालय में मौजूद वन कर्मियों को इसकी भनक तक नहीं लगी। काफी देर बाद गश्त के लिए निकले वन कर्मियों को बाघ के शव पड़े होने की सूचना मिली। डीएफओ ने पहले से ही इसे संघर्ष की बात कही। इसके बाद दूसरे दिन बाघों के बीच संघर्ष में जान गंवाने की बात कही, लेकिन दोनों बयान वन्य जीव प्रेमियों के साथ अन्य लोगों में गले से नहीं उतर रहा है। इसी तरह लगभग एक वर्ष पूर्व गिरजापुरी बैराज में एक बाघ का शव बरामद हुआ। उसे पानी में डूबकर मौत की बात कहकर इतिश्री कर ली। बहराइच वन विभाग और कतरनिया घाट में 2 तेंदुओं की मौत हो चुकी है। 8 माह में 2 बाघ और 2 तेंदुओं की मौत से जंगल के साथ वन्य जीवों की सुरक्षा पर भी सवाल उठ रहे हैं। वन्य जीवों की मौत के मामले में वन विभाग मुकदमा तो दर्ज करा लेता है, लेकिन कार्यवाही करने की जहमत नहीं उठा पाता। वहीं वन विभाग की माने तो रेंज कार्यालय के निकट कैमरा भी नहीं लगा है। 9 अक्टूबर को बाघ का शव सरयू नहर में मिला था। वन विभाग ने पानी में डूबकर मौत की बात कहकर मामले को खत्म कर दिया, जबकि बाघ पानी का सबसे बड़ा तैराक माना जाता है। ऐसे में बाघ के पानी में डूबने का मामला भी लोगों के गले नहीं उतर रहा है। बाघों की लड़ाई के पद चिन्ह भी मिले हैं। प्रभागीय वनाधिकारी आकाशदीप वधावन ने बताया कि जहां पर बाघों का संघर्ष हुआ वहां पर दूसरे बाघ के पद चिन्ह मिले हैं। उन्होंने कहा कि बाघ दूसरे क्षेत्र से वहां पहुंच गया होगा।
बस इधर से दूर से ले लो थोड़ा। बस हो गया सर।